आपका अपना परिवार है बेटे बेटियां भुवे हैं दामाद हैं भाई बेन हैं वो एक परिवार है लेकिन जब मैं आप सब को देखता हूँ तो मुझे भी आभास होता है कि मैं भी एक परिवार रखता हूँ लेकिन मैंने अपने उस छोटे दायरे में कभी परिवार को नहीं माना, मैंने माना है कि पूरे हरिणा की जनता, 2.87 लाख लोग, लगबग 72 लाख परिवार, ये सब मेरा परिवार है, और इस नाते से आप मेरे परिवार के साथी हैं, मेरे भाई-बेन हैं, अब आपकी तकलीफ जो बढ़ती है, तो उस तकलीफ को मैं भी महसूस करता कि किस प्रकार की तकलीफें, 60 वर्ष की आयू के बाद हो जाती हैं, इन तकलीफों को दूर करने के लिए, हमने एक प्रोग्राम तो बहुत शुरू किये हैं, परिवार के नाते भी, व्यक्ति के नाते भी, साथी, एक बात जो हमको सब को स्वर्ण हैं, कि कुछ वर्ष पहल सो रुपे के आसपा से शुरू हुई थी, समय बढ़ते बढ़ते उसमें बढ़तरी हुई, और मुझे ध्यान है कि जब 2014 में हम लोगों ने सरकार समभाली, तो उस समय ये पैंशन एक अजार प्या मासिक थी, हमें लगा कि इसमें बहुत कमी हैं, इसको बढ़ाना चाहिए, लगाता हर वर्ष 200 रुपे, 200 रुपे, 200 रुपे, इस नाते से बढ़ाते बढ़ाते, और अभी एक अप्रेल अगला जो 2023 का महिना शुरू होने वाला है, उस समय ये हमारी जो पैंशन है, जो सम्मान निधी है, ये 2750 रुपे हो जाएगी, का 1000 रुपया, का 2750 रुपया, अ अपने प्रदेश के लगबख साड़े अठारा लाक बजरुगों को, ये हर महिने राशी पहुचाते हैं, 460 क्रोड रुपे से उपर ये राशी हर महिने पहुचती है, जब ये क्रम चलता हो, हमने वर्षों तक देखा, एक बात और ध्यान में आई, कि ऐसे सब बजरुगो अपनी जब 60 वर्ष होने के बाद नई पैंशन बनानी पड़ती है, तो उनको दफ्तरों के चक्कर काटने पड़ते हैं, दरखास ले करके अपनी दस्ताविजों के फाइर बनानी पड़ती है, और फिर धक्ये खाखा करके भी उनकी महिनों वर्षों तक पैंशन ही बनती है कभी उनका स्पारशी कोई नहीं मिलता उनको, बहुत से लोग बीच में अजेंट खड़े हो जाते हैं, उस नाते से एक तकलीफ हैं, एक धक्के जो खाने पड़ते थे, यह एसास जब हमको हुआ, तो हमें लगा कि यह बहुत एक अन्यायपूर्ण एक विवस्ता है, इसको बदलना चाहिए, हमने इसमें बदल करके, जब परिवार पैचान पत्र बनाया, और हर परिवार का डाटा यह हमारे पास आ गया, तो उस परिवार के डाटा के अंतरगत हमको पता लगा, कि कितने ऐसे व्यक्ति हैं, जो कब 60 वर्ष के होने वाले हैं, आयू के हिसाब से, उ दोनों पत्ति-पत्नी की आये, ये 2 लाख रुपए से कम होनी चाहिए, जब ये 2 लाख रुपए की बात आई, तभी भी ध्ats कि दहन में आया, कि ये 2 लाख रुपए कम नहीं हैं, हमें लगा 2 लाख रुपए, ये कम हैं, तो इस अगले महीने से, हमने इस आये को भी करके दो से तीन लाख रुपया कर दिया है और इस तीन लाख के करने के बाद बहुत से लोग इसमें नए और जुड़ गए हैं तब ये भी विवस्था बनाई कि जिस महिने में 60 वर्ष का विक्ति हो जाए उसको तरंत अगले महिने से अपने आप पंशन शुरू हो जाए मात था शुरू में जब विवस्था शुरू होई कि हमको तो पंशन की जूरूत नहीं है इसलिए हम कहेंगे तो ये तो पंशन देनी होगी इस नाते से हमको ये भी लगा कि ऐसे बहुत से लोग हैं जो शायद ऐसे अवस्था के बाद भी उनको लगता है कि इस पंशन का सरकार के उपर बोज न डाला जाए तो अपनी एसहमती भी परकट करते हैं उसी में से वस्ता निकली के एक बार साथ हर्ष का होते ही एक सहमती पत्र पर हस्ताक्षर जरूर लेने चाहिए तो हमने लेने शुरू किये हैं एक ही महिने के अंदर-अंदर वो सहमती पत्र के साइन भी हम दो अब टार था और इन 6 मेंनों में 16,500 लोगों को और अपन्य पैंशन मिली तो ऐसे जो शाड़े 16,000 हैं आज मैं उन सब 16,000 के साथ elfon का संपर करके और यह बाचित कर रहा हूं निश्यत रूप से आपके मैं अनुभवी बाद में सुनना जाहूंगा कि इस automatic pension बनने में कहीं आपको कोई कठराई तो नहीं आई है मुरा पुरा विश्वास है कि ये कठराई नहीं आई होगी अगर कोई आई भी होगी तो इसको हम तुरंत जो है दुरुस्त भी करेंगे ठीक भी करेंगे अब ये तो automatic pension बनने की बात है लेकिन हम लोगों ने इस pension को इस pension को जो पहले से बनी हुई है उसमें भी लगबत साड़े ठारा लाग परिवार जो मैंने बताया है उनको हम ये pension दे रहे हैं और इस pension के माध्यम से मुझे ये भी ध्यान है कि आखर तो हम परिवार वाले लोग हैं हमारे बेटे, बेटियां, पोते, पोतियां, हमारे सब परिवार के लोग कभी-कभी उनको हमें उनको सयोग करना पड़ता है, उनको मान सम्मान करना पड़ता है, उनको कोई कही न कहीं दान दक्षना देने की भी हमारी मन की इच्छा होती है, तब भी हम देते हैं, तो एक सुईधा, ये हर्याना के लोगों को जो मिल रही है, लगबग 2700 रुपे की जो अब योजना अपर मैं तो आपको आज यही कहूंगा, कि हम लोग जो ये एक लाब सरकार से ले रहे हैं, तो इस लाब के बदले में, हम लोगों को, क्योंकि हमारी आयूबी 60 वर्षी हुई है, तो 60 वर्ष होने के बाद आखिर व्यक्ति का शरीर स्वस्त रहता है, काम करने योगे रहता है, त जो अपने आप एक स्वेम सेवक के नाते, एक वलंटियर के नाते काम कर सकते हैं, उनका भी एक पोर्टल बनाया है, उनको हम रिश्रेशन कराते हैं, और रिश्रेशन कराने के लिए, अगर अपना मन मानें, कि हमको आखिर कोई ना कोई समाज का काम करना चाहिए, क्योंकि जैसे मैंने कहा ये समाज है ये हमारा परिवार है एक छोटा परिवार जिसके अंदर हम पैदा हुए हमारे आगे परिवार के सदस्य बेटे बेटियां बेन भाई हमारे जो दोते दोतियां पोते पोतियां और हमारी बहुएं हमारे दामाद एक परिवार दूसरा परिवार य ये बात हमारे रिशिव उन्यों ने भी हमेशा कही है, कि अपना जो मन है, ये बड़ा करना चाहिए. ऐसा कहते हैं, अयम निजा प्रोवेती, यानि ये मेरा है, ये तेरा है, गणना लगुचे इतसाम, ये छोटे दिल के लोग करते हैं, उदार चरिता नाम तूं, बड़े हिर्दे के लोग वही होते हैं, वसूद है वो पुटुमबकम, जो पूरे विश्व को, पूरे संसार को अपना परिवार मानते हैं, आकर अपनी सोच हमको बड़ी करनी चाहिए, और अभी तक हमने शायद अपने परिवार पालन पोशन में ही सारा समय लगाया होगा, लेकिन एक आयू के पड़ाओ के बाद, जैसे हमारी प्राचीन पर्मपरा होती थी, वानप्रस आशरम की, तो इस वानप्रस थी आशरम के अंदर जा करके, हमको समाज की भी चिंता करनी चाहिए, क्योंकि कभी भी कोई एक अकेला विखती, या एक अकेला परिवार, ये अपने आप में पूर्ण इकाई नहीं हो सकते, अपने आप में सारा काम अपने आप नहीं कर सकते, हमको प्राया सभी काम करने के लिए समाज की भ्यावशकता होती है, यदि सारे समाज के हम चिंता करेंगे, तो समाज हमारी भी चिंता करेगा, तो इसलिए volunteer बनने के लिए अपने हमने जो portal बराया है उस portal के बारे में मैं बताता हूँ उसका नाम है smurpan.gov.in अंगरीजी का ये शब्द है आपको अगर न ध्यान में आए तो आप निश्विद रूप से आपके गाउ में जो भी कोई computer के नाते से जो कोई वहाँ सांजा के इंदर है अत्वा जिसको CSC कहते हैं या अटल सिवा के इंदर कहते हैं या कोई भी computer जानने वाला व्यक्ति उसको हम बता सकते हैं कि मैं भी अपना नाम volunteer इसनाते से उसमें जुड़वाना चाहता हूँ तो इसनाते से हम और volunteer बन सकते हैं हमने इस प्रकार की सिवाएं बह से उनकी स्थितिक हैसाब से खास करके आर्थिक स्थितिक हैसाब से बहुत सी योजना हमने शुरू की हैं हमने इस परिवार पैचान पत्र के अंदर जितने भी नागरिक हैं अर्थात दो क्रोड 87 लाग इनको छे भागों में बाटा है जिरो से छे वर्ष तक जब बच्चे होते हैं बहुत छोटे बच्चे अफर उनकी भी संबाल करनी होती है हमने महिला बाल कल्यान विभाग के नाते से उनको जिम्मा संपा है हमारी आगनवाडी वरकर्स हमारी आशा वरकर्स हमारे जो क्रेच हैं हमारे जो स्कूल हैं बच्चे पढ़ सकते हैं और जो हमारा इनक ये स्वास्त को ठीक रखने के लिए या इनको कोई आगे बिमारी न लगे उसके लिए ठीका करने के लिए ये विभाग उनका काम करता है। तो नहीं लग गई है तो हर बच्चे की समाल करना ये इस विभाग के दिमें रहेगा। तो ऐसे सब युवा ये युवा अवस्ता ऐसी होती है इस समय समालना बहुत जरूरी होता है दिशा देना बहुत जरूरी होता है तो हमारे युवा एक ठीक दिशा में काम करें। के लिए वो काम हम देते हैं उनको इसे परकार 25 वर्ष से लेकर के 40 वर्ष तक यह ऐसे युवा होते हैं जो स्पोर्ट्स में काम करते हैं जो कहना के नौकरी की तलाश करते हैं तो इस नाते से इनके यूवकों की जगतिविधिया में ये भाग ले और हर किसी को अपने परिवार पालन के अंदर सहीओ करने के नाते रोजगार प्राप्त हो ये काम हो उसके लिए भी करते हैं ये भी हमा अपरा है सब अपने काम में लग जाते हैं कोई छोटा काम करे बड़ा काम करे नौकरी करे दुकान करे उद्विधियों करे इन सब के जिम्हें अपने परिवार का पालन पोर्शण होता है इनको किसी परकार की कठराई इनना आए ये भी काम उनके जिम्हें लगाया जाता है तो सब लोग इस नाते से और व्यस्त रहें सब को एक परकार से परिवार पालन के अंदर पूरा अवसर मिले तो इस परकार साथ साल तक और साथ साल से उपर की आयू के वर्ग के लोग जिसमें हम शामिल हुए ह ऐसे सब लोगों के लिए जो हमरा सेवा विवाग है सेवा विवाग के जिम्हें ये लगाया है कि साथ वर्षे लेकर और जितने वर्ष तक के आयू प्रभू ने हमको दी है उस वर्ष तक सब की संभाल ये सब करें विशेश तोर पर इन सब वर्गों के लिए स्वास्त का विशे ऐसा है जो हर किसी को पर लागू होता के स्वास्थ ठीक रहे व्यक्ति स्वस्थ रहे तन्दुस्थ रहे और अगर कहीं अस्वस्थ होता बिमार होता है तो उसका इलाज的 होlek इलाज ठीक करने के नाते हमारे देश के परहन मंत्री विशेष तो और बहुत चिंतित है गरीब परिवारों के लिए उनकी चिंता है कि कहीं ऐसा ना हो कोई गरीब परिवार किसी के इलाज कराने में इतना खर्च कर बैठे कि परिवार जो है वो कहीं उसकी कभर न तूड़ जाए क्योंकि गरीब परिवारों को लाखों रुपय का इलाज का खर्च देना ये संभव नहीं है इस नाते से उन्होंने हर गरी परिवार के लिए पांच लाफ रुपेज तक का ये जो स्वास्त बीमा है ये लागू कराया है आयुशमान भारत के नाते जब हमें ध्यान में आया कि केंदर की स्कीम में तो हरियान के साड़े पंदरा लाख परिवारी कवर हो रहे हैं हमने उसमें अपनी एक योजना बनाई चिरायू योजना ताकि एक लाख असी जार पे तक की आये के जो परिवार हैं उन सब को इसका लाख मिले और इसमें 29 लाख से भी जादा परिवार इसमें कवर हो रहे हैं अब हमको ध्यान में आया आखर एक असी भी बहुत आये ऐसी है जिसमें शायद इस से उपर के लोग को भी कठाई आयेगी तो इस वर्ष के बजट में हमने इस आये को बढ़ा करके तीन लाख रुपया प्रती परिवार ये आये रख करके और थोड़े से पैसे लेकर थोड़े पैसे याने 125 रुपया महीना अर्थाक 15 रुपया साल इतना पैसा लेकर के भी उनकी जो स्वास्त विवा योजना उनको भी इसको उफर किया है ताकि वो इसको ले सके और परिवार के इस खर्च को बचा सके अब ऐसे ही हमारे जो बज़र्गों की सती है बज़र्गों में एक वर्ग ऐसा है मित्रों जिनकी आयू असी वर्ष से भी उपर हो गई है तो इस असी वर्ष से उपर के आयू के जो लोग है उनकी विशेश चिंता हमको करनी होती है तो हमने अपने जितने भी वलंटियर्स है इनके जमें ये लगाया है वलंटियर्स वो जनता में से भी आते हैं और हमारे सरकारी करमचारी वो भी वलंटियर्स बन सकते हैं हजारों के संख्या में ऐसे सरकारी करमचारी वलंटियर्स बने हैं बलके मैं अपील करता हूँ कि आप भी उनको ये कहें जो हमारे सरकारी करमचारी आपके परिवारों के लोग हैं उनको कहें कि वालन्टियर बन करके ऐसे बजर्ग जिनकी आयू 80 साल से उपर हो गई है इनकी देखवाल करने के लिए कम से और कुछ ना करें महीने में एक बार जाकर उनका हाल चाल पूछें कोई अस्वस्त है कहीं क क्योंकि ये भी लगबग सवा दो लाख परिवार ऐसे हैं जो 80 वर्ष से उपर हैं इन सवा दो लाख लोगों के भी चिंता हमको करनी चाहिए ये हमारे बजर्ग हैं और बजर्ग हमारे मता-पिता के बराबर होते हैं तो हम अपने मता-पिता के बराबर बजर्ग 80 साल 90 साल सो साल से भी उपर की आयू के लोग लगबग साड़े तीन हजार लोग आज ऐसे हैं जिनकी आयू सो वर से भी उपर है तो एक बहुत बड़ा ऐसा वर्ग है जिन्होंने सारा जीवन चाहे अपने परिवार को पालते हुए भी जो सेवा की है समाज की एक बहुत बड़ी सेवा है तो हम आज उन बजर्गों को जरूर देखवाल करें सरकार ने की उजना बनाई है ऐसे बजर्ग जो अकेले रहते हैं क्योंकि ये भी एक बड़ी संख्या है जो आज ध्यान में आता कि असी साल से उपर की उमर है और अकेले रहते हैं ये संख्या भी कम नहीं है ये संख्या लगभग ऐसा जो मेरी जानकरी है ये लगभग 28,000 लोग ऐसे हैं जो अकेले रहते हैं और जिनकी आये वो लगभग 1,80,000 रुपे तक है तो इनकी भी चिंता हमको सबको करनी है तो ऐसे परिवारों को जो अकेले अकेले हैं उनका बड़ोग मुश्किल है उनको अपने जियुन यापन करना उनको परिवार की साहता नहीं मिल रही है या कई बार परिवार एक छोटे मोटे विवाद होते हैं उसके कान से माता पिता को कई बार बच्चे भी दूर कर देते हैं जो एक बहुत अच्छे बात नहीं है बहुत इसको हमको संभालने की आवशकता है कि जिस परिवार को पाला को साथ बजरुग ने वो बच्चे उन परिवार उन बजरुगों की जरूर उसकी देखवाल रखें उनकी चिंता करें आकर उन्होंने आज तक हमको पाला है आज जरूर उनकी आफशकता है उनको साहता करने की तो हम साहता करेंगे एक वर्ग ऐसा हमको ध्यान में आया कि आयू भी 80 वर्ष से उपर है अकेले रहते हैं और उनकी अपनी इंकम हमारे डटा के इसाब से 25,000 पैसे कम है ऐसे भी 3600 लोग है अब ये 3600 लोगों की हलत क्या होती होगी जब हमने इसका विजार किया तो हमने गोशना की है कि अभी अपरेल से इन सब लोगों के लिए जो व्रिद आश्रस्तल सिवाश्रम वरिष्ट नागरिक सिवाश्रम इन सिवाश्रम में उनको हम कहेंगे कि आगर के अजा करके वो वहां रहें ताकि उनकी अपनी व्यक्तिकत कोई भी आश्रक्ता है चाहे वो बिमारी की है चाहे उनके रहन सेन की खाने पेने की चाहे रहने के स्थान की कोई भी आश्रक्ता वो उनके पूरी करेंगे और ये सरकार की वश्ता में सब रहें ताकि अगर वो सहमत होंगे उन सब को हम इन सेव आश्रों में रखेंगे तो इस प्रकार मेरा तो आप लोगों से यही है कि हम लोग इन सब चीजों को समझते हुए हम समाजिक प्राणी हैं तो समाज के नाते से हम लोग इन विशों के उपर आगे बढ़ें एक मिशे जरूर में ध्यान कराना चाहूंगा कि बहुत लोग ऐसे भी हैं छोटे मोटे लालच के कारण से कई बार तो वो परिवार के अंदर रहते हैं फिर भी उनको लगता है शायद अलग फैमिली अलग परिवार इसका रेजिट्रेशन कराएंगे तो कोई लाब हो सकता है और उस छोटे लाब के कारण से वो अपना रेजिट्रेशन अलग से करा लेते हैं अब बड़ी हरानी की बात है कि हमारे हाँ अलग सिंगल फैमिली मेंबर जो परिवार जो ऐसे गिने हैं वो लगबग 28,000 जैसे मैंने बताया है या 28,000 लोग 80 से उपर के हैं जिन्होंने सिंगल फैमिली मेंबर कराया है और जो सब मेंबर को लगा लिया जा यानि सिंगल फैमिली आयू का धान न रखे तो ये लगबग 30,000,000 से भी उपर हैं तो इन सब लोगँ को भी जरूर ध्यान करना चाहिए कि अगर हम सिंगल मेंबर फैमिली हैं हमारी कोई और सायथा नहीं करता हम केले रहते हैं किनी भी करणों से तब टो ठीक है अन्यता परिवार में रहते हुए सिंगल मेंबर फैमिली इसका रिश्टरिशन न कराएं क्योंकि इनकी सबकी जाच तो होती ही है आकर कोई भी काम बिना जाच के वो आगे बढ़ने वाला नहीं है इसलिए उस जाच करके ही हम चीजों को आगे बढ़ाएंगे और कहीं ऐसा न हो कि आज अपने आपको आपने सिंगल मेंबर फैमिली इस्टर कराया है और कल को जाच में बात सत्य न पाए जाए हमारा मेंबर जो मेंबर्शिप परिवार की वो समापतों करके हमको वापिस उसी मेंबर में जाना पड़े यह कोई अच्छी बात नहीं है आज ही हम लोग अपने आपको संभाल करके जो तथे हैं जो उचित बाते हैं उनको अगर आप दर्च करेंगे तो मैं आपको इश्वास दिलाता हूँ कि कोई गरीब परिवार है उसकी हर परिवार की जिनता राशन कार के नाते से आटोमेटिक राशन बनते हैं राशन कार बनते हैं अब उसके लिए कई जाना नहीं पड़ता है इसी परकार अगर किसी परिवार की सिर्फ पर छत नहीं है प्रदानमत्री आवास योजना के अंतरगत उनको मकान मिलता है कोई वक्ती बिमार होता है तो उसको आयशमान के नाते या चिरायू योजना के नाते पांच लाख रुपे तक उसकी बीमा की भी चिंता हम करते हैं उनके बच्चों की पढ़ाई की भी हम चिंता करते हैं और तो और कोई वक्ती आगे चल करके भी बमार नहो उनकी स्वास्त की जाच करने के लिए भी हमने की योजना बनाई है निरोगी योजना अर्थात इसमें भी हर वर्ष या दो वर्ष में कम से कम हर एक रिक्तिका एक बार उसका स्वास्त जाच जरूर हो इसके लिए भी निरोगी योजना बनाई गई है हमारे जितने भी CHCs हैं, PCHCs हैं, हॉस्पिटल्स हैं, और अब तो हम इस काम में प्राइबट जो हस्पिताल हैं, उनकी वस्थावी कर रहे हैं, ESI हस्पिताल, उनकी वस्थावी को भी इसमें जोड़ा गया है, ताके हर व्यक्ति का 25 तरह के जो टेस्ट हैं, 2 साल में एक बार उसका जरूर हो जाए, अगर कोई छोटी बड़ी बिमारी मनों शरीर में पड़ी है, हमको पता ही नहीं लगता है, कहीं आगे चल करके, वो भेंका रूप ले, इससे पहले ही संबल जाएं, और संबल करके उसकी छोटे मुटी की इलाज की जो बाते हैं, उसको हम और अभी से कर पाएं, वक्ति बिमार नहो, इसके लिए भी हमने जो है, आयुश विभाग को सक्रिय किया है, ताके हमारा रहन सैन, खान पान, हमारा शारीरिक व्याम, खेल कूद, इसके और भी, हमारे लोग जो हैं वो आगे बढ़ें, ताके आखर तो बिमार ही क्यों हो, बिमार नहो, इसके बहुत लाब हैं, बिमार होने के बाद, इलाज तो कराने के लिए खर्च हो गई होगा, हमारा समय बरबाद होगा, हम काम करने से भी गए, मानो, अगर एक मैना इलाज के लिए हमको लगाना पड़ता है तो एक मैना आखər काम का जो नुक्सान है हमारा अपना भी नुक्सान है परिवार का भी है, देश का भी है इसलिए स्वास्त रहें और स्वास्त नहों इस पर भी हम पूरी युजनाई बना रहे हैं तो मित्रो आज जो है इस नाते से मैंने उनी बंदों से बाचित की है जिन लोगों की pension की नई योजना बनाई हमने old age pension, विध्यवस्था pension इसके नाते जिनको automatically अपन्या pension बन गई ऐसे लोगों से मैंने बाचित की है आपने मेरी बाचीत को बहुत ही ध्यान प्रोग सुना है आपका बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद